नमस्कार, जय भारत। आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं पॉलिटी के बारे में, जिसके अंदर हम चर्चा करते हैं पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, राज्यसभा, लोकसभा, पार्लियामेंट कैसे रहने चाहिए, प्रेसिडेंट के पास क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस वो फॉलो कर सकते हैं, हमारे पास क्या क्या अधिकार है, हमारे ह्यूमन राइट्स क्या क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में किस कौन सा सब्जेक्ट डील करता है पॉलिटी, जिसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से। हमें पता है कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास के अंदर हमारा जो जो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है या फिर कह लो भारत का जो संविधान है वो बन के तैयार हो चुका था, लेकिन उसे रिलीज या फिर कह लो उसे ऑफिशियली कब से लागू किया गया था? 26 जनवरी 1950 से, ठीक है, ये बात तो सबको पता होगी। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन या फिर संविधान, इसका अर्थ क्या होता है? हिंदी में अगर क्या बोलते हैं हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन को? संविधान। क्या बोलते हैं? संविधान। यानी कि ऐसा विधान, विधान का मतलब क्या होता है? रूल्स एंड रेगुलेशंस। क्या होते हैं? रूल्स एंड रेगुलेशन। तो संविधान का मतलब क्या हुआ? ऐसा विधान, यानी कि ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन जो सबके लिए सामान्य हो, चाहे वो एक आम नागरिक हो, चाहे वो इंडिया के प्रेसिडेंट ही क्यों हो ना हो, चाहे वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ही क्यों ना हो, या फिर वो किसी आईएएस ऑफिसर क्यों ना हो, चाहे वो डीएम ही क्यों ना हो, चाहे वो चीफ सेक्रेटरीट ही क्यों ना हो, सबके लिए जो विधान, जो रूल्स एंड रेगुलेशन सेम होंगी वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखी गई है। कौन कौन से विधान है, कौन कौन से रूल्स एंड रेगुलेशन है, उन सबके बारे में ही जो चर्चा है वो हमारी पॉलिटिकल साइंस या फिर कह लो पॉलिटी सब्जेक्ट करती है। यहाँ तक की बात क्लियर है। अब कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ने जब हम लोग शुरू करते हैं तो इसके अंदर हमारे पास कुछ टॉपिक्स आते हैं, या फिर ये लोग को या फिर ये कह लो कि कुछ टर्म्स आते हैं। कौन कौन सी टर्म्स होती हैं? तो इसके अंदर होते हैं हमारे पास लेसन्स। क्या होते हैं? लेसन्स होते हैं। फिर क्या होते हैं हमारे पास? हमारे पास होते हैं आर्टिकल्स। आर्टिकल्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होती है? तो इसके बाद एक और चीज़ होती है जिसे हम कहते हैं शेड्यूल। क्या कहते हैं? शेड्यूल। तो यानी कि इन तीन ही चीज़ों से मिलकर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है। कौन कौन सी? लेसन्स, आर्टिकल्स एंड शेड्यूल। ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं। कैसे हैं? देखो, शेड्यूल जो है वो कितनी संख्याएं हैं इनकी? बारह संख्या, यानी कि they are twelve in numbers, ठीक है। आर्टिकल कितने हैं हमारे पास? तो आर्टिकल्स हैं हमारे पास 395, ठीक है। उसके बाद अब लेसन्स कह लो, लेसन्स को हम हिंदी में भाग भी कहते हैं, तो भाग कितने हैं हमारे पास? कुल 22 भाग हैं, यानी कि हमारे पास 22 लेसन्स है, 395 आर्टिकल्स है जिसे हिंदी में हम अनुच्छेद कहते हैं, और सूची या फिर कह लो अनुसूची हमारे पास कितनी है? बारह, यानी कि शेड्यूल हमारे पास कितने हैं? बारह। हिंदी के पास आप हिंदी के बारे में जानने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर कोई बच्चा है जो कि हिंदी मीडियम मीडियम से है तो वो इसको ध्यान रख सकते हैं कि किसे क्या कहते हैं, ठीक है। तो हमारे पास लेसन्स, आर्टिकल्स और शेड्यूल, इन तीनों से मिलकर क्या बना रहता है? हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। बात करेंगे इन सब के बारे में डिटेल में। सबसे पहले एक और चीज़ समझ लेना ज़रूरी है, क्या हमारे पास, अगर आपने कभी सुना होगा तो हमने दो टर्म्स आती है हमारे पास, क्या आती है? दो टर्म्स। कौन कौन सी? एक होता है आईपीसी, ठीक है, आईपीसी, आईपीसी नाम सुना होगा। अगर आपने आईपीसी सुना है तो जायज़ बात है आपने सीआरपीसी सुना होगा। अगर नहीं सुना तो कोई बात नहीं, आईपीसी क्या होता है, सीआरपीसी क्या होता है, अच्छे से बताएंगे। अभी छोटा सा रिव्यू समझ लो, ओवरव्यू समझ लो, आईपीसी का मतलब क्या होता है। आईपीसी का मतलब होता है इंडियन पीनल कोड। क्या होता है? इंडियन पीनल कोड। अभी इसका मतलब क्या हुआ, जब अभी आप कोई क्राइम करते हो और अगर आपको पुलिस ने धर लिया, पकड़ लिया, तो फिर जो पुलिस है वो आईपीसी के तहत आपको कोई ना कोई एक सेक्शन लगा लेगी। जैसे मान लीजिए आपने चोरी की या फिर आपने फ्रॉडबाजी की है, तो फिर पुलिस आपको पकड़ लेगी। अगर पकड़ा गए तो ठीक, अगर पकड़ा गए तो आपके ऊपर section two four sorry section four hundred चार सौ बीस मतलब फोर हंड्रेड ट्वेंटी लगने वाला है, ठीक है। तो हम लोगों ने अक्सर बाद में सुना, बातचीत में सुनते हैं कि चार सौ बीस ही कर रहा है, चार सौ बीस का केस लगेगा, यानी कि फ्रॉडबाजी का केस लगेगा। तो ये जो केस, जब पुलिस अगर आपके ऊपर केस लगाती है पकड़ने के बाद आपके ऊपर सेक्शन जो लगाएगी पुलिस तो वो हम लोग आईपीसी के अंडर पढ़ते हैं, ठीक है? लेकिन वहीं अगर आपने कोई ऐसा क्राइम किया है जिस वजह से आप पुलिस से बाहर हो चुके हो मतलब पुलिस आपको पकड़ के जाकर जज के सामने पेश कर रही है तो उस सिचुएशन में जब जज आपके ऊपर धारा लगाएगी, जब जज आपके ऊपर सेक्शन लगाएगी तो हम उसे पढ़ते हैं सीआरपीसी के तहत, यानी कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। क्या कहते हैं? क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, ठीक है? यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई। आईपीसी क्या होता है, सीआरपीसी क्या होता है, बस थोड़ा सा ओवरव्यू समझो, कब कैसे क्या लगता है, इसके बारे में चर्चा आगे की वीडियोस में होती रहेंगी। तो हमें ये समझ में आ गया कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तीन बेसिकली मोटा मोटी चीज़ें हमें पढ़नी है। लेसन्स बाईस लेसन्स है, अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल्स कितने हमारे पास टेन नाइन्टी फाइव, उसके बाद शेड्यूल हमारे पास बारह है। सबसे कम इसकी मात्रा, इसमें से सबसे कम मात्रा हमारे पास शेड्यूल की है। तो शुरुआत हम करेंगे शेड्यूल से ही, ठीक है। उसके बाद लेसन्स के बारे में जाएंगे, लेसन्स कैसे होते हैं, उसके अंदर आर्टिकल्स आते हैं, उसके बारे में चर्चा नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे, लेकिन उससे पहले शेड्यूल के बारे में समझ लेते हैं। फर्स्ट शेड्यूल क्या कहता है, शेड्यूल नंबर वन या फिर कह लो फर्स्ट शेड्यूल क्या कहता है। फर्स्ट शेड्यूल कहता है कि जो इंडिया है वो यूनियन है स्टेट्स का। क्या है? यूनियन है स्टेट्स का। यूनियन का मतलब क्या होता है? संघ, हिंदी में संघ। अब ऐसे मैं बोल दूँ यूनियन का मतलब संघ होता है, संघ है स्टेट्स का, तो समझ में तो आने से रहा। समझाने के लिए हम एग्जाम्पल लेंगे तीन चीज़ों की। कौन कौन सी? एक होता है, मैं यहाँ पे समझाने का प्रयास करती हूँ। पहले एक चीज़ें होती हैं कन्फेडरल, ठीक है, कन्फेडरल। फिर दूसरी चीज़ होती है फेडरल या फिर कह लो फेडरेशन, ठीक है। फिर एक चीज़ होता है यूनियन, ठीक है। तो हमें पता है कि यूनियन क्या है, इंडिया क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है। ओके, समझ में आया, संघ है, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं। देखो हमारे पास क्या है, तीन चीज़ें, क्या क्या, कन्फेडरेशन, फेडरेशन, उसके बाद यूनियन। कन्फेडरेशन यानी क्या होता है, कुछ ऐसे स्टेट्स यानी कि छोटे छोटे स्टेट्स मिलकर एक बड़ा सा सेंटर को, या फिर कह लो छोटे छोटे स्टेट्स में से किसी एक स्टेट को, सारे जो छोटे छोटे स्टेट्स हैं उन सब ने अपना अपना थोड़ा थोड़ा पावर दे रखा है और कहा जा रहा है इस पावर वाले पावरफुल स्टेट को कि आप हम सबके, हम सबको साथ लेकर चलो, हमने आपको अपना पावर दिया है, आपको हम अपनी स्टेट की बाउंड्री लाइन के अंदर आने की अनुमति देते हैं और हम सब एक ग्रुप में बन के रहेंगे, ठीक है। इसका मतलब होता है कन्फेडरेशन, यानी कि छोटे छोटे स्टेट्स अपनी अपनी कुछ कुछ पावर दे देते हैं एक पर्टिकुलर स्टेट को और उसको कहते हैं कि तुम लीड करो, ठीक है। लेकिन इसके अंदर कोई जो स्टेट के पास, जिसके पास पावर है, अगर उसने कुछ ऐसा रूल बना दिया जो इनमें से इस स्टेट को, इस स्टेट को ना मंजूर है, तो फिर ये लोग ईजिली उस जो भी गठन इन लोगों ने बनाया था उसमें से बाहर निकल सकते हैं, यानी कि इजीली टूट सकते हैं। तो इसको कहते हैं हम लोग कन्फेडरेशन, ठीक है। यानी कि जो इजीली ब्रेक हो जाएं, जो स्टेट्स जो कि गठन बना के रह रहे हैं, साथ में रह रहे हैं, लेकिन इजीली टूट सकते हैं, तो हम उन्हें क्या कहते हैं, कन्फेडरेशन के अंदर आते हैं। फिर हमारे पास आता है फेडरेशन। इसके अंदर भी क्या होता है, इसके अंदर भी वही सेम चीज़ होती है कि कुछ छोटे छोटे स्टेट्स मिलकर हमें कहते हैं कि एक बड़ा सा हम लोग पावरफुल स्टेट बनेंगे, एक मतलब होता है ना कि डिफरेंट स्टेट्स मिलकर एक स्टेट बनना चाहते हैं जिसके अंदर ये अपनी फुल पावर देने को तैयार है, इस स्टेट को फुल पावर देने को तैयार है, और यही एक दूसरे के साथ मिलकर अपने टीम को या फिर कह लो अपने स्टेट को लीड करवाने वाले हैं, सारी पावर सारी फैसिलिटीज़ इन सबको प्रोवाइड करने वाली है। लेकिन अगर ये चाहें तो टूट सकते हैं। अगर मान लो कोई ऐसा बिल पास करवा दिया गया, ऐसा रूल पास करवा दिया जो चा, इन चारों इन चारों में से तीन लोगों को पसंद आया लेकिन एक को पसंद नहीं आया, तो ये अगर चाहे तो उन ग्रुप से निकल सकता है।
इसको कहते हैं फेडरेशन। इसके अंदर तो इजीली टूटने को तैयार है, लेकिन इसको चाहते हैं कि साथ में रहे, लेकिन अगर टूटना चाहते हो तो टूट सकते हो, मतलब इजीली ब्रेकेबल नहीं है बट ब्रेकेबल हो सकता है। इसके एग्जाम्पल में अगर हम देखें तो हमारे पास है यूएसएसआर। क्या है? यूएसएसआर, जिसके कुल पंद्रह टुकड़े हुए थे। आपने पता, आपको सुन, आपने कभी ना कभी नाम सुना होगा यूनियन सोवियत वाला, ठीक है। तो इसके पंद्रह टुकड़े हुए थे, जिनमें से एक बड़ा सा टुकड़ा था हमारे पास रशिया, ठीक है, उसी की कहानी हो रही है। तो रशिया एक क्या था, पहले ये एक फेडरेशन था, ठीक है, फेडरेशन का एक पार्ट था जिसके पंद्रह टुकड़े हुए। कौन सा फेडरेशन? तो यूएसएसआर का टुकड़ा एक फेडरेशन था जिसके पंद्रह टुकड़े हुए, जिनमें से सबसे बड़ा वाला टुकड़े का नाम क्या है? रशिया है। क्या ये पॉइंट क्लियर है? फेडरेशन क्या होता है और कन्फेडरेशन क्या होता है? तो मतलब तो इजीली टूट सकते, मतलब टूटने को तैयार हैं तो वो होंगे सबसे ज़्यादा जल्दी से जो टूटेगा वो होता है कन्फेडरेशन। जो टूटना चाहता है पर थोड़ी मशक्क़त के बाद टूट जाएगा उसे कहते हैं हम लोग फेडरेशन। उसके बाद फिर हमारे पास आता है यूनियन, यानी कि कुछ ऐसे स्टेट जो कि चाहते हुए भी नहीं टूट सकते, कभी भी ना टूटने वाले वो होते हैं हमारे पास यूनियन। और जबकि अपने फर्स्ट शेड्यूल की अगर बात करें तो इसमें लिखा है साफ साफ कि India is union of state, यानी कि इंडिया क्या है? इंडिया एक ऐसा संघ है स्टेट्स का जो कि चाहेंगे तो भी नहीं टूट सकता। क्या होंगे? जो कि अगर चाहेंगे तो भी नहीं टूट सकता। क्या पॉइंट क्लियर है? फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया। शेड्यूल नंबर वन क्या कहता है? इंडिया क्या है? यूनियन ऑफ स्टेट्स का, यूनियन ऑफ स्टेट्स है जो कि चाह के भी नहीं टूट सकते। इन चीज़ों को क्या कहते हैं हम लोग? यूनियन। ओके, पॉइंट क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड हमारे पास जो शेड्यूल है वो क्या कहता है? सैलरी के बारे में चर्चा करता है। सैलरी के बारे में किस हिसाब से चर्चा करता है? ये कहता है कि सैलरी सबकी सेम होगी। मतलब किसकी सेम होगी? मतलब अगर आप सीएम हैं बिहार के और अगर आप सीएम हैं हिमाचल प्रदेश के, तो आप दोनों की सैलरी सेम होनी चाहिए। आप दोनों के पास एक ही पावर होनी चाहिए, मतलब सेम पावर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बिहार के सीएम के पास ज़्यादा पावर होगी और हिमाचल प्रदेश के सीएम के पास कम पावर होगी, ऐसा कुछ नहीं होता। आपकी, आप मतलब ये तो मैंने सीएम का एग्जाम्पल लिया, लेकिन सब फेजेस पे अगर आप जैसे समझो आप बैंक क्लर्क हो, ठीक है, आप कहाँ पर बैंक क्लर्क हो? पंजाब नेशनल, अगर ये अगर S B I, State Bank of India, ठीक है, इसके अंदर आप एक बैंक क्लर्क हो तो आपकी सैलरी अगर आप बैंक क्लर्क हो एस बी I के अंदर और जो कि आपकी पोस्टिंग है वो अगर कोलकाता में हुई है और एक बंदा है जो कि बैंक क्लर्क है एस बी I का यूपी के अंदर, तो दोनों की सैलरी अगर दोनों सेम पोजीशन पे है, दो, दोनों की जो सेम पोस्ट है तो इन दोनों की सैलरी सेम होनी चाहिए। ये क्या कहता है? ये हमारा शेड्यूल नंबर टू कहता है कि अगर आप इधर उधर मतलब ऐसा नहीं कर सकते ना कि किसी एक एरिया के अंदर आपकी सैलरी ज़्यादा है सेम पोस्ट पे होने के बावजूद भी, दूसरे एरिया के अंदर आपकी सैलरी कम है सेम पोस्ट सेम पोस्ट पे बावजूद होने के होने के बावजूद भी। तो सिंपल सा बात ये कहता है कि सैलरी आपकी सेम होगी अगर आप सेम पोस्ट पे हो, चाहे आप किसी भी स्टेट में हो तो, ठीक है। थर्ड पॉइंट कहता है ओथ के बारे में। ओथ के बारे में क्या पॉइंट कहता है कि कौन ओथ ले रहा है और कौन दिलवा रहा है, ये दोनों मैटर करता है। कौन लेगा और कौन दिलवाएगा, इसके बारे में चर्चा किस में की गई है? शेड्यूल नंबर थ्री के अंदर, यानी कि प्रेसिडेंट को कौन ओथ दिलवाता है और एक प्राइम मिनिस्टर को कौन ओथ दिलवाता है, इसकी चर्चा किस में की गई है? शेड्यूल नंबर थ्री में की गई है। यानी कि सोचो हमारा संविधान जब बन रहा था तो उस वक्त इन सारी चीज़ों को लिख दिया गया है। आपको इस समय के हिसाब से नहीं, उस समय के हिसाब से देखना है कि क्या क्या चीज़ें उन लोगों ने उस वक्त बैठ के सोची होगी। किसने सोची होगी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने सोची होगी, ठीक है। फोर्थ पॉइंट कहता है कि राज्यसभा में किस राज्य को, किस राज्य राज्य यानी कि स्टेट, किस स्टेट को कितनी सीट्स मिलेंगी, इसके बारे में भी चर्चा हमारे शेड्यूल के अंदर की गई है कि अगर यूपी का स्टेट है तो कितने ज़्यादा उसके अंदर हमारे पास क्या होते हैं, राज्यसभा के अंदर सीटें मिलने वाली है, और अगर कोई हिमाचल प्रदेश का स्टेट है तो उसके अंदर कितनी सीट्स होंगी राज्यसभा के लिए, इन सारे बातों की भी चर्चा हमारे पास 1949 के अंदर ही कर गई रखी है। फिर नंबर फिफ्थ पॉइंट ये कहता है कि एसटी और एससी यानी कि ट्राइबल कास्ट जो है, ट्राइबल लोग जो है, इनको स्पेशल प्रोविज़न मिलना चाहिए, इनकी खातिरदारी रहनी चाहिए, इनको नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता, ये हमारे सोसाइटी का पार्ट है, इन्हें हमें साथ में लेकर चलना है, ऐसा नहीं कि इनके साथ भेदभाव, छुआछूत ऐसी सारी चीज़ें हमें नहीं करनी है, इनको प्रोविज़न मिलना चाहिए। इसके बारे में चर्चा कब की गई है? नाइनटीन फोर्टी नाइन के अंदर, शेड्यूल नंबर फिफ्थ के अंदर। क्या पॉइंट क्लियर है? शेड्यूल नंबर सिक्स कहता है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, कौन कौन से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, दो स्टेट्स के चार हमारे पास <clears throat> sorry चार हमारे पास स्टेट्स है, कौन कौन? आसाम, फिर मिजोरम, फिर त्रिपुरा, फिर मेघालय। इन चारों स्टेट्स को देखो, यहाँ पर अगर आप अभी सोचोगे कि तो अभी तो ठीक है, अभी तो नॉर्मल है, आसाम, मिजोरम, त्रिपुरा, ये भी तो अभी भी तो इंडिया के ही पार्ट है। लेकिन अगर आप जब मैप देखोगे, जैसे यहाँ पर देखो, मैप में देखो, आसाम कहाँ पर है, मेघालय कहाँ पर है, मिजोरम कहाँ पर है, त्रिपुरा कहाँ पर। अगर हमें गौर से देखें तो ये थोड़े नॉर्थ ईस्टर्न, ठीक है, थोड़े नहीं, पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं। तो मतलब ऐसा ना हो जाए, उस वक्त भी उन, उस वक्त उन लोगों ने सोचा कि ऐसा ना हो जाए कि सारी दुनिया यानी कि सारा जो भी सेंटर पावर है वो सिर्फ सेंटर और साउथ या फिर नॉर्थ के जो इलाके हैं उनमें ही समेट के रह जाए, तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स से उन पर कोई ध्यान ही ना दे, ऐसा ना हो जाए। इसलिए लिखा गया है कि इन सभी शेड्यूल नंबर सिक्स कहता है कि जो हमारे पास नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है इनको भी हमें ध्यान रखता है, ध्यान रखना है, ठीक है। तो यही हमारा शेड्यूल नंबर सिक्स कहता है कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को हमें ध्यान, ये अभी के अभी के हिसाब से अगर देखा जाए तो अभी तो लगता होगा कि नॉर्मल सी बात है, क्या ही दिक्कत है, लेकिन ये बात कब की गई है, ये बात हमारे पास 1949 के अंदर की गई है, तो उस हिसाब से बड़ी बात होगी, उस हिसाब में होगा कि हम लोग नेग्लेक्ट करते होंगे क्योंकि, या फिर सोचा होगा कि हो सकता है नेग्लेक्ट हो जाए क्योंकि एकदम नॉर्थ ईस्टर्न एरिया है ना, तो इसलिए रखा गया है कि इनको छोड़ना नहीं है, इनको हमें साथ लेके चलना है, ठीक है। फिर हमारे पास आता है शेड्यूल नंबर सेवन जो कि कहता है कि डिवीज़न ऑफ पावर। अब पावर का डिवीज़न कैसे होगा, सेंटर में होगा, पूरे की पावर सेंटर के पास रहेगी कि स्टेट के पास पर्टिकुलर अपनी अपनी पावर हो सकती है। ये इस सारे बातों की चर्चा किसमें की गई है, शेड्यूल नंबर सेवन में। अब देखो यहाँ पे हमारे पास दो टर्म्स आते हैं, पहला होता है फेडरल, ठीक है, और तीसरा दूसरा होगा यूनियन। अब हमने अभी अभी पढ़ा था यहाँ पर यूनियन ऑफ स्टेट्स के अंदर दो टर्म्स, तीन टर्म्स, कन्फेडरेशन, फेडरेशन, उसके बाद यूनियन। यहाँ पे जो फेडरल और यूनियन की बात हो रही है वो सेम नहीं है, यहाँ पे अलग फेडरल और अलग यूनियन की बात है। मैं बात वहाँ पे फेडरेशन था, यहाँ पे फेडरल है। यहाँ पर देखो यूनियन की अगर चर्चा करें तो यूनियन यानी कि एक ऐसा कंट्री कह लो या फिर एक ऐसा स्टेट कह लो जिसके पावर, जिसकी जो पावर होती है वो किसके पास है, सेंटर के पास है, यानी कि वन वन पार्टी वन क्या बोलते हैं उसे? मतलब डोमिनेटिंग पावर है, ठीक है? डेमोक्रेटिक कंट्री बिल्कुल नहीं है। तो ऐसी कौन सी कंट्री है हमारे पास? ब्रिटेन है, ठीक है? ब्रिटेन के पास सिर्फ़ एक ही आदमी या फिर एक ही पार्टी के पास पावर होती है। बाकी हमारे जैसा तो कोई है नहीं। तो हमारी वाली सिचुएशन क्या है? हर स्टेट के पास अपनी अपनी गवर्नमेंट है। हर स्टेट के पास अपना एक पार्टी है और मतलब हो सकता है वो पार्टी सेंटर के साथ भी अलाइन करती हो, लेकिन हर स्टेट के पास अपना अपना सीएम है, ये मेन बात है। लेकिन वहीं पर ब्रिटेन वाले सिचुएशंस में क्या होता है कि हर स्टेट के पास अपना सीएम नहीं होता, एक ही प्रेसिडेंट या फिर एक ही पीएम होता है, ठीक है। तो उन सारे स्टेट्स को हम कहते हैं यूनियन के अंदर लाई करवाएँगे और जो स्टेट्स या फिर जो कंट्रीज़ जिनके पास खुद की एक तो सेंटर में गवर्नमेंट होगी जो कि रिप्रेजेंट करेगी होल उस बॉडी को और साथ ही साथ उसके जो पार्टी उसके जो बॉडी के जो पार्ट्स हैं, यानी कि जो स्टेट्स हैं, उसके फर्दर स्टेट्स जैसे कि इंडिया का एग्जांपल ले लेते हैं तो हमारे पास एक सेंटर में पावर है, ठीक है, जो कि हमारे पास पीएम है और साथ ही साथ प्रेसिडेंट है, लेकिन हमारे पास यूपी और बिहार, हमारे पास महाराष्ट्र, झारखंड, सबके अलग अलग सीएम है। तो वो जो सिचुएशन है, ये किसकी है? फेडरल की है। तो इंडिया कौन सा सिस्टम है? इंडिया के पास फेडरल सिस्टम यानी कि हर स्टेट की अपनी पावर है और इस साथ ही साथ एक हमारे पास सेंटर पे भी पावर है। क्या पॉइंट क्लियर है? अब डिवीज़न ऑफ़ पावर कैसे किया जाएगा? सेंटर को साथ ही पावर दे पावर दे दी जाए कि स्टेट को पावर दे दी जाए? अब यहाँ पर एक और पॉइंट समझो कि जब भी मैं स्टेट बोलूँ इस चैप्टर के अंदर या फिर इस बुक के अंदर या इस सब्जेक्ट के अंदर तो आपको स्टेट का मतलब सिर्फ़ ये नहीं समझना कि यहाँ पर राज्य के बारे में चर्चा हो रही है। स्टेट का मतलब सिर्फ़ ये नहीं समझना कि हमने बिहार और पंजाब के बारे में चर्चा की है। स्टेट का मतलब ऐसे हमें समझना है कि एक ऐसी बॉडी जो कि खुद में इंडिपेंडेंट हो, खुद के लॉज बनाने के काबिल हो, खुद की सैलरी प्रोड्यूस करवाती हो। अब ऐसी स्टेट्स मतलब ऐसे संविधान ऐसी समूह, ऐसे संघ को हम क्या कह सकते हैं? जैसे एग्जांपल में समझो हमारे पास आर्मी एक खुद में स्टेट है, हमारे पास एयरपोर्ट है, वो खुद में एक स्टेट है, हमारे पास स्पेशल फोर्सेस है या फिर कह लो फोर्स है, वो खुद में एक स्टेट है, हमारे पास रेलवेज़ है, वो खुद में एक अपना एक स्टेट है, हमारे पास बीसीसीआई है, ये खुद में स्टेट्स है, यानी कि ये खुद इंडिपेंडेंट है और साथ ही साथ अपने अपने लॉज बनाने के लिए इंडिपेंडेंट है, तैयार है। ये बस वो बात अलग है कि ये ना सेंटर को पीछे नहीं छोड़ते, ये सेंटर के साथ लाई करते हैं, यानी कि अगर सेंटर बोल देगा कि तुमने जो रूल्स बनाया है वो इस पर्टिकुलर स्टेट के अगेंस्ट है, स्टेट इन द सेंस यहाँ पे अभी मैंने स्टेट जो बोला वो राज्य के लिए, ठीक है। तो लेकिन ये मानते हैं सेंट्रल की बात मानते ज़रूर हैं, लेकिन ये खुद में इंडिपेंडेंट है, तो उन सारी चीज़ों को हम क्या कहेंगे, स्टेट से डिनोट करेंगे, ठीक है। जब मैंने राज्य बोला तो समझ लेना हमने चर्चा की है बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र के बारे में, लेकिन जब मैंने स्टेट बोला तो आपको ऐसा संघ देखना है जो कि खुद में इंडिपेंडेंट हो, खुद की सैलरी प्रोड्यूस करता हो, खुद के एग्जाम्स कंडक्ट करवाता हो, खुद की फैसिलिटीज़ रखता हो, खुद में ही इंडिपेंडेंट हो, ठीक है। स्टेट का मतलब ये हो गया अब से इस चैप्टर के या फिर कह लो इस सब्जेक्ट के लिए। लेकिन यहाँ पर डिवीज़न ऑफ पावर कैसे हुई, तो यहाँ पर अब डिवीज़न ऑफ पावर हुई हमारे पास चार तरीकों में, ठीक है। किस तरीके में? चार तरीकों में। अभी आप बोलोगे कि हमने सुना तो <clears throat> सॉरी हमने सुना तो तीन था, यहाँ पे चार कैसे हैं, देखो सुनाते हैं। हमारे पास सबसे पहला जो डिवीज़न हुआ पावर का वो हुआ यूनियन लिस्ट, ठीक है। फिर हमारे पास आई स्टेट लिस्ट, फिर आई हमारे पास ठीक है, union list, state list, concurrent list और साथ ही साथ रेसिडरी लिस्ट, ठीक है, या फिर रेसिडरी इन्वेंट्री इसे कहते हैं, ठीक है, रिसाइडुअल इन्वेंट्री। समझ में आया कौन कौन से? नहीं आया कोई बात नहीं, वो समझते हैं। यूनियन लिस्ट के अंदर कुछ ऐसे स्टेट्स आएंगे जो कि अपनी, जिनकी जो पावर है वो लाई डाउन करती है किसके साथ, सेंटर के साथ भी, यानी कि अगर इनके साथ कुछ भी ऊंच नीच हुआ तो वो किसके पास जाएगा, सेंटर की जिम्मेदारी होगी। कैसे? एग्जाम्पल में समझो हमारे पास आया बीसीसीआई, आर्मी हो गया, एयरपोर्ट हो गया, रेलवेज हो गया, ये सब क्या है, एक यूनियन लिस्ट के अंदर आते हैं। ऐसे हमारे पास कितने यूनियन लिस्ट है, सौ यूनियन लिस्ट है, ठीक है। कितने हैं उनके बारे में मैं चर्चा नहीं करनी, बस समझो कि इनकी जो पावर है वो है तो खुद के पास ही, लेकिन अगर कुछ ऊंच नीच हुआ, कुछ गड़बड़ी आई, तो ये डायरेक्ट कंसल्टेशन किसके पास जाएगा, सेंटर के पास में, यानी कि डायरेक्ट जिम्मेदारी कौन लेगा इनकी, इनकी गलतियों के खामियाजा कौन भुगतने वाला है, सेंट्रल भुगतने वाला है। फिर हमारे पास आती है स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट जैसे, स्टेट लिस्ट का मतलब ये हुआ पुलिस हुआ, जेल हुआ, क्लीनलीनेस हुआ, या फिर एडुकेशन हुआ, ठीक है, या फिर एडुकेशन को हटा देते हैं यहाँ पर, अभी बस क्लीनलीनेस तक ही समझो, यानी कि हर स्टेट का अपना अपना पुलिस है, है ना, हर स्टेट का अपना अपना जेल है। अब बिहार के जेल में नियम कानून अलग है, झारखंड के जेल में नियम कानून अलग है, तो इनकी चर्चा किसमें की गई है, स्टेट लिस्ट के अंदर की गई है। बिहार पुलिस के कुछ अपने रूल्स हैं, कुछ अपने ही नए नए तरीके हैं, लेकिन वहीं हरियाणा पुलिस के कुछ अपने अलग अलग तरीके हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में चर्चा की गई है किसके अंदर, स्टेट लिस्ट के अंदर। अब यहाँ पर अगर कोई बिहार पुलिस का कोई अलग रूल और यूपी पुलिस का या फिर कह लो पंजाब पुलिस का कोई अलग रूल है, लेकिन केस हो गया तो फिर क्या होगा, तो फिर जो गलतियां हैं या फिर कह लो जो खामियाजा है वो कौन भुगतेगा, खुद का खुद का स्टेट जो भी है। अगर बिहार पुलिस के लिए बिहार का जो स्टेट है वो रिस्पॉन्सिबल होगा और पंजाब पुलिस के लिए पंजाब का जो स्टेट है वो रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। फिर हमारे पास आते हैं कंकरेंट लिस्ट, यानी कि कुछ ऐसी लिस्ट जिनके अंदर या फिर कह लो कुछ एक ऐसा लिस्ट जिसके अंदर ना स्टेट और सेंट्रल दोनों की ही पावर या फिर कह लो दोनों के ही फंक्शंस मैच होते हैं, दोनों के फीचर्स मैच होते हैं। जैसे कि हमारे पास आया एडुकेशन का, ठीक है, एडुकेशन की अगर चर्चा करें तो हमारे पास एक होते हैं स्टेट बोर्ड्स, एक होता है सेंट्रल बोर्ड। तो स्टेट बोर्ड की अगर बात करें तो बिहार के स्टेट बोर्ड के अंदर अलग तरीके से एग्जाम होता है, अलग डेट पे होता है, अलग ही लेवल पे प्रैक्टिकल्स होते हैं। वहीं वेस्ट बंगाल के स्टेट के अंदर अलग तरीके से एग्जाम होता है, अलग लेवल पे पेपर होते हैं, अलग लेवल पे प्रैक्टिकल होते हैं, अलग ही दिन पर एग्जाम होता है, ठीक है, दोनों टैली नहीं खाते। लेकिन अब हमारे बीच में ऐसा तो होगा ना कि बिहार के अंदर सिर्फ और सिर्फ बिहार बोर्ड ही भरे हैं, C B S E, I S C नाम की कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती। वहीं वेस्ट बंगाल के अंदर तो ऐसा होता है नहीं कि सिर्फ और सिर्फ वेस्ट बंगाल के बोर्ड्स के स्टूडेंट्स हैं, हमारे पास cbse और isc जैसी चीज़ें हैं, है कि नहीं। तो वही बात है कि अगर एडुकेशन एक ऐसी चीज़ है जो कि स्टेट्स और साथ ही साथ सेंट्रल दोनों लेवल पे टैली करती है, दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बिहार के अंदर भी हमारे पास cbse स्कूल्स हैं, isc स्कूल्स हैं, वहीं वेस्ट बंगाल के अंदर भी हमारे पास डब्ल्यू बी मतलब बंगाल, वेस्ट बंगाल बोर्ड के साथ साथ हमारे पास cbse के भी स्कूल्स हैं और साथ ही साथ isc के भी स्कूल्स हैं। तो इन सिचुएशंस में जहाँ पर अगर कोई चीज़ कंकरेंट लिस्ट के अंदर लाई डाउन करती है तो जो प्रॉब्लम होगी वो मतलब अगर इन लोगों ने कोई प्रॉब्लम क्रिएट की तो जो खामियाजा है वो हमारा सेंट्रल फेस करने वाला है। यानी कि नाम तो है दोनों का, बट हेड कौन बैठा है? सेंट्रल बैठा है यहाँ पर कंकरेंट लिस्ट के अंदर। फिर फिर हमारे पास फोर्थ है जो कि है रेसाइडुअल इन्वेंट्री, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें जो कि उन्हें लगा था 1949 में जो बैठे लोग थे उनको लगा था कि हो सकता है कि आज के ज़माने में हमारे पास जो चीज़ें हैं इससे ज़्यादा बेहतर चीज़ें आएँ इस ज़माने में, हो सकता है फ्यूचर के अंदर चेंजेस हो सकते हैं, हुए भी। कैसे एरोस्पेस आए, एयरस्पो जो हमारे पास एयरक्राफ्ट जो स्टेशंस है वो सब आए, हमारे पास सोशल मीडिया आया, तो उनको लगा था कि अच्छा ठीक है कुछ ऐसा एक डब्बा बना के छोड़ देते हैं या फिर एक ब्लैंक पेज अटैच करते हैं जिसके अंदर कोई भी नई नई जो चीज़ें आएंगी उन सबको हम इसके अंदर फिट करते रहेंगे, ठीक है। तो इसीलिए हम इसे कहते हैं रिसाइडुअल इन्वेंट्री। और ये इनफाइनाइट है, कितना है? इनफाइनाइट है। क्यों? क्योंकि हम अभी के हिसाब से तो बता सकते हैं पचास या फिर साठ है, लेकिन फ्यूचर के हिसाब से तो चेंज होगा ना, तो इसे फिर बार बार नंबर तो बदल नहीं सकते। इसलिए जो रिसाइडुअल इन्वेंट्री है वो क्या है? इनफाइनाइट है। इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? हमारे पास एयरक्राफ्ट म्यूजियम्स, म्यूजियम्स नहीं, एयरक्राफ्ट जो एरोस्पेस स्टेशन है वो सब आते हैं, सोशल मीडिया आता है, तो ये सारी चीज़ें हमारे पास रिसाइडुअल इन्वेंट्री के अंदर आती है, ठीक है। ये था हमारे पास डिवीज़न ऑफ पावर, यानी कि शेड्यूल के अंदर ये भी बात की गई है कि किस स्टेट के पास किस इलाके की पावर है, यानी कि स्टेट के पास कितनी पावर है, सेंट्रल के पास कितनी पावर है, एडुकेशन के ऊपर किसकी पावर है, स्टेट की ज़्यादा है कि सेंट्रल की ज़्यादा है, ये आप बताइए किसकी ज़्यादा है? हमारे पास सेंट्रल की ज़्यादा है, यानी कि देखा तो दोनों का जाएगा लेकिन माना किसका जाएगा? सेंट्रल का, ठीक है। फिर हमारे पास आता है पॉइंट नंबर एट जो कि कहता है लैंग्वेज। पहले की अगर बात करें, जब ये बना था संविधान हमारा जब बना था तो उस वक्त हमारे पास फोर्टीन ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी, लेकिन आज के ज़माने में कितने हमारे पास? हमारे पास आज के ज़माने में बाईस ऑफिशियल लैंग्वेज, यानी कि बाईस भाषाएँ हमारे पास अभी बोली जाती है ऑफिशियली, अनऑफिशियली तो उन्नीस हज़ार है, ठीक है। फिर पॉइंट नंबर नाइन कहता है लैंड रिफॉर्म्स के बारे में। लैंड रिफॉर्म्स के बारे में यहाँ पर चर्चा क्यों की गई है और चर्चा भी की गई है, लेकिन इसे हटा भी दिया। कैसे हटाया गया देखिए, उस वक्त जब ये बना था हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो हमारे पास उस वक्त ज़मींदारी सिस्टम एग्जिस्ट करता था, ठीक है, ज़मींदारी सिस्टम एग्जिस्ट करता था, लेकिन अब के ज़माने में तो है नहीं। तो अब के ज़माने में ज़मींदारी सिस्टम को हटा दिया गया है, तो लैंड रिफॉर्म के बारे में इतनी चर्चा की नहीं गई है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक और पॉइंट बोला गया है कि सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर नहीं करेगा जब भी ज़मीन का मामला होगा तो, यानी कि अगर किसी का ज़मीन सरकार चाहता है कि उसे छीन ले या फिर मतलब रोड बनाने के लिए, अब पता चला कि रेलवे का ट्रैक बिछाना है और आप बोल रहे हैं कि मेरे दादाजी की पुश्तैनी ज़मीन है, उनकी आखिरी निशानी है, तो हम यहाँ से नहीं जाएंगे, तो उस सिचुएशन में तो फिर हमारे रेलवे ट्रैक ऐसे ना बन के ऐसे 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 बनने वाले, क्योंकि यहाँ पर तो आपका ज़मीन था ना। तो इसी सिचुएशन में ही इसी सारे चीज़ों के लिए हमारे पास लैंड रिफॉर्म था और इसमें साफ साफ कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर नहीं करेगा। लेकिन फिर उस, अब सोचो, सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर कर ही नहीं सकता क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है और आर्टिकल तो है नहीं, तो फिर हमने संशोधन करके, क्यों संशोधन किया? क्योंकि हमारे पास रेलवे ट्रैक ऐसे तो बन नहीं सकते ना, तो फिर तो यहाँ पे एक और बंदा होगा जो कि बोलेगा कि मैं यहाँ से ट्रेन जाने नहीं दूंगा, मेरा तो पूरा इतना इलाका है, तो फिर तो ट्रेन तो फिर हो गई ना, फिर तो ट्रेन का रास्ता लग रहा है कि क्या ही लग रहा है, एक्वा प्लानेट लग रहा है। तो उस सिचुएशन में इस जो हमारे पास जो लैंड रिफॉर्म वाला शेड्यूल था उसे हटा दिया गया, बोला कि देखो ये पुरानी बात है, अभी हम नया कानून बनाएंगे। और फिर हमारे पास हुआ फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट इसके तहत हम लोगों ने इस चीज़ को हटा के, जो लैंड रिफॉर्म वाली चीज़ है उसको हटा के हमने मूव करवा दी दूसरे आर्टिकल के अंदर। कौन से आर्टिकल के अंदर, उसके लिए धीरज रखो, आगे वाली वीडियोस के अंदर समझ में आएगा, ठीक। फिर पॉइंट नंबर टेन कहता है दल बदल के बारे में, यानी कि डिफॉर्मेशन। यानी कि कभी कभार होता है ना कि आप किसी एक पार्टी के अंदर एम टी एम पी हो, लेकिन वो पार्टी हार गई, तो फिर आप क्या करते हो, दूसरे पार्टी को ज्वाइन कर, जो कि जीती हो उसको उस पार्टी को आप ज्वाइन कर लेते हो। तो ऐसी सिचुएशन में बोला जाता है कि आपने दल बदल किया है, आपको लगा कि ये पार्टी हार जाएगी या फिर हार चुकी है, तो फिर आप बदल नहीं सकते, आप जिसके साथ थे उसके साथ ही रहना पड़ेगा, बाद में आप बदलना चाहो तो बदल सकते हो। लेकिन इसके साथ भी अमेंडमेंट किया गया, इसके अंदर भी संशोधन लाया गया, फिर इसे हमने एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत डाल दिया, ठीक है, दूसरे आर्टिकल के अंदर। यहाँ पे पॉइंट क्लियर है। फिर हमारे पास आता है इलेवेंथ शेड्यूल, जो कि कहता है, जिसके जो चर्चा करती है पंचायती राज राज्य के बारे में, यानी कि हर एक गांव के अंदर पंचायत रहनी चाहिए, हर गांव का एक अपना मुखिया रहना चाहिए, जिसके बारे में जिसके लिए लड़ाई भी हुई थी भीमराव अंबेडकर जी और साथ ही साथ गांधी जी के बीच में। लेकिन कैसे हुई थी, फिर उसके साथ क्या हुआ, इसके अंदर अभी कम्प्लीटली चर्चा नहीं है, क्योंकि इस पंचायती राज वाले टॉपिक को या फिर ये लोग पंचायत वाले टॉपिक को ना हटा के हमने दूसरा एक अलग ही आर्टिकल बना दिया है, ठीक है, जिसके अंदर पूरे अच्छे से चर्चा की गई है कि एक अगर पंचायत बैठती है, एक मुखिया है तो उसके पास कितनी पावर है और वो क्या क्या चीज़ें कर सकता है, या फिर गांव वालों के पास कितनी पावर है कि वो मुखिया अगर आपका धन लूट रहा है, जिसके पास फंड्स आ रहे हैं, अगर वो आपके काम नहीं कर रहा है तो आप क्या क्या स्टेप्स ले सकते हो। तो इसे हम अच्छे से अलग जगह पर डील करेंगे। वैसा ही हमारे पास शेड्यूल नंबर ट्वेल्व है, जो कि नगर पालिका यानी कि फिर ये कह लो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के बारे में है, जिसके अंदर की भी बातें जो हम लोग नेक्स्ट वीडियोस के अंदर करेंगे, क्योंकि इन दोनों चीज़ों को उठा के हमने दूसरे ही आर्टिकल में आर्टिकल का एक रूप दे दिया, ठीक है। तो यहाँ तक कि अगर पॉइंट आपको क्लियर है तो well and good, thumbs up कर दो, लेकिन अगर क्लियर नहीं है तो एक बार थोड़ा सा समय लो, फिर से जो भी मैंने बताया उन सबको एब्जॉर्ब करने की कोशिश करो, या फिर अगर नहीं कोई पॉइंट मिस हो गया, समझ में नहीं आया तो बस पीछे करो और देखते जाओ, ठीक। यहाँ से हम आगे बढ़ आगे बढ़ते हैं। जब हमारा भारत बना था या फिर बन रहा था, ठीक है, तो उस वक्त भारत के ना 552 टुकड़े हो गए थे। यानी कि जब 1947 में भारत आज़ाद हुआ तो भारत के पास कुल 552 टुकड़े थे। अभी जैसे हमारे पास कितने स्टेट्स हैं, हमारे पास 28 स्टेट्स हैं और साथ ही साथ हमारे पास 8 यूनियन टेरिटरीज है, लेकिन 1950 1947 के अंदर हमारे पास 552 टुकड़े थे छोटे छोटे भारत के। तो जैसे ऐसे होता है ना कि हमारे पास एक बूंदी होती है, बूंदी से हमें शेप दे देकर हमें लड्डू बनाने होते हैं, तो हमारे पास भारत की बूंदियाँ बची थी, बूंदी से हमें लड्डू बनाना था। तो इस लड्डू बनाने का काम किसको दिया गया, तो तीन लोगों को। हमारे पास तीन लोग थे जिनको ये काम दिया गया था कि लड्डू जो बूंदी है उससे आपको लड्डू बनाना है, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पीवी रमैया को, ठीक है। तो इन तीनों का नाम आपको रखना है। क्यों याद रखना है, क्योंकि इन लोगों ने बूंदी से एक लड्डू बनाया, यानी कि 552 टुकड़ों को मिलाकर इन लोगों ने 28 और स्टेट्स और साथ ही साथ नाइन एट जो है हमारे पास यूनियन टेरिटरीज के फॉर्म दिए, नाम रूप दिए हैं। लेकिन उससे पहले का सीन अभी तो हमें पता है क्या है, लेकिन उससे पहले कैसे था, कैसे कैसे नेमिंग्स होती थी। अभी तो हम हैं कि हम बोल सकते हैं कि हम अभी गुजरात में हैं, या फिर आप कह सकते हो कि आप अभी हिमाचल प्रदेश में बैठे वीडियोस देख रहे हो, या फिर आप जहाँ भी हो, लेकिन पहले क्या था ना कि पहले इस तरीके से स्टेट्स का, के स्टेट्स के नाम थे, जैसे कि हमारे पास एक ए, ए नाम का स्टेट था, एक बी था, एक सी था, एक डी था। ए वाले को हम कहते थे ब्रिटिश स्टेट्स, यानी कि जो कि एकदम पूरे चापलूस थे ब्रिटिशर्स के, तो उन्हें कहते ब्रिटिश स्टेट्स, इनके ऊपर पूरी कंप्लीटली ब्रिटिश का ही राज था। ऐसे तो सब पे था, लेकिन होता ना कि एकदम जैसे ना चापलूसी वैसे वाला था। तो ऐसे हम लोगों के जो स्टेट्स थे वो ए स्टेट्स थे। फिर हमारे पास थे बी स्टेट्स, जो कि कहते थे कि हम आपके गुलाम तो हैं नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपको जब जरूरत पड़ेगी तो हम आपके साथ हमें हाँ मिलाने को तैयार है, जिसके अंदर हैदराबाद भी था, इसकी भी कहानी है। तो उस टाइप के स्टेट्स को हम लोग प्रिंसली स्टेट्स कहते थे, या फिर ये कह लो बी, ठीक है। फिर हमारे पास एक कमिश्नरी स्टेट्स थे जिसको सी कहते थे। फिर हमारे पास थे यूनियन टेरिटरी जो कि डी थे। तो पहले अगर कोई पर्सन पूछता था एक दूसरे को कि भैया तुम किस स्टेट के पार्ट हो, तो बोलता था सी का या फिर बी का या फिर ए का, ऐसे करके डिवीज़न होता था। अब कोई ए बी सी बोल रहा है तो इतने सारे, इसके अंदर ऐसा नहीं था कि ए का मतलब सिर्फ एक ही होता है, किसी के अंदर नौ नौ स्टेट्स थे, किसी किसी के अंदर दस दस स्टेट्स थे। तो कोई पर्सन बोलता था कि मैं ए का पार्ट हूँ, तो ए के अंदर भी तो नौ दस है ना, नौ दस में से कौन से वाले को। तो इन लोगों को जब देश आज़ाद हुआ तो बोला कि ये कौन सा सिस्टम है, कोई पूछेगा कि भैया आप कौन से स्टेट में हो, तो बोले कि अब हम ए में हैं, हम बी में हैं, तो ए बी में से कौन से वाले में, वन में कि टू में कि फाइव में कि सेवन में, ऐसे करके था। तो फिर उन्होंने बोला कि देखो सबसे पहले तो ये जो ये पगलैती की गई है इसको हटाते हैं, उसके बाद फिर हम अपने स्टेट्स का निर्माण करते हैं नाम के साथ। अब सवाल ये आया कि स्टेट्स का निर्माण कैसे होगा, हमें तो बूंदी से लड्डू बनाना है, लेकिन कैसे बनाएंगे, किस हिस्से पे डिवाइड करेंगे, लाल वाली बूंदी को एक साथ लेनी है कि सिर्फ येलो वाली का बनाना है, किस तरीके से बनाएंगे, कि सिर्फ ऑरेंज वाली को बनाना है, कैसे बनाएंगे। ये बहुत बड़ा मतलब क्या बोलते हैं, बहुत बड़ा एक प्लस कह लो या फिर नेगेटिव कह लो, वैसा पॉइंट था, ठीक है। लेकिन फिर भी किसी तरीके से, किस तरीके से उसके लिए अगली वीडियो देखनी पड़ेगी आपको। हमने करके ना, हमने स्टेट्स को एक साथ मिलकर बनाया, जिसके अंदर कुछ कुछ स्टेट्स थे जो कि चाहते थे, जैसे अगर ब्रिटिशर्स ने भारत को आज़ाद किया ना, तो उन्होंने हमारे पास बस तीन ऑप्शन छोड़े। पहला, या तो तुम पाकिस्तान के साथ चले जाओ, दूसरा या फिर तुम इंडिया के साथ रह जाओ, तीसरा तुम इंडिपेंडेंट रह जाओ। ये तीन ऑप्शन छोड़े गए थे, जिसके अंदर हमारे पास कुछ स्टेट्स थे जो कि चाहते थे कि हम इंडिपेंडेंट रहे या फिर हम पाकिस्तान के जुट साथ जुट जाए, या फिर वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया के। जो इंडिया के साथ थे वो तो बहुत ईजिली साइन कर दिए, जो कि चाहते थे कि हम पाकिस्तान के साथ जुड़ जाए उनके अंदर हमारे पास ये हैदराबाद था, जो कि चाहता था, जो बोलता था कि हम पाकिस्तान के जुड़ जाएँ। अब यहाँ पर मैप देखो, मैप के अंदर हैदराबाद को देखो, अब देखो कि ये अगर पाकिस्तान का पार्ट होता तो ये कैसे होता, आजू बाजू सिर्फ इंडियन है, मतलब इंडिया के इंडिया है, और ये बीच में बोलता है कि नहीं हम पाकिस्तान का पार्ट है, तो फिर तो फिर हो गया ना। मतलब फ्यूचर को अगर देख, उस समय के बारे में अगर सोचो, उस समय पे खुद को रखो और सोचो कि ये कहना क्या चाहता था ये स्टेट कि हम पाकिस्तान के साथ रहेंगे, तो मतलब बीच में इंडिया के बीच में कोई पाकिस्तान का स्टेट रहता तो, तो फिर और भी अलग लेवल पे गैंग वॉर होती, जैसे कि अभी तो हो ही रही है, है ना। तो फिर जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं, इन्होंने क्या किया कि उस समय क्या था, स्टेट जो स्टेट के मैटर्स के अंदर ना सेंट्रल पुलिस इंटरफेयर नहीं कर सकती। तो इन्होंने क्या किया, सेंट्रल पुलिस को स्टेट के पुलिस वालों का, जो जैसे अब यूपी पुलिस का यूपी पुलिस का ड्रेस होगा अपना, पंजाब को पुलिस के पास पंजाब पुलिस का अपना ड्रेस होगा, तो अब आपको आर्मी को भेजना है, लेकिन आप स्टेट के अंदर तो अलाउ है नहीं, आर्मी डायरेक्ट स्टेट के ऊपर एक्शन तो ले नहीं सकती। तो इन्होंने क्या करवाया कि आर्मी के बंदों को स्टेट पुलिस का कपड़ा पहनाकर लाठी चार्ज करवा दिया। फायरिंग मतलब फायरिंग नहीं मतलब धमकाना कहते हैं ना तो इनके जो भी राजा थे उनको धमका दिया कि देखो यही सिचुएशन है। तो फिर इनका जो मन बदल रहा था कि नहीं हम पाकिस्तान के साथ जाएँगे, इनको मुँह बंद करके इंडिया का पार्ट बनना पड़ेगा, क्योंकि बहुत अजीब सा सवाल इन्होंने किया था कि हम मतलब अभी भी आप सोचोगे तो बोले बड़ा इलॉजिकल बंदा था ये जो भी था। फिर हमारे पास एक और जगह थी जो कि है जूनागढ़, जो कि गुजरात का पार्ट है। ये भी बोलता था, देखो बैंक मैप के अंदर देख लो ये कहाँ पर है गुजरात के अंदर। तो फिर जैसे समझ में आ रहा होगा उधर इंडिया है, इधर भी इंडिया है और बीच के अंदर ये है जूनागढ़, जो कि कहता था कि मैं पाकिस्तान का पार्ट बनूंगा। तो फिर इसको भी वैसे ही करके धमकाया गया कि भैया देखो तुम्हारा फ़ायदा इसी में है कि तुम हमारे साथ रहो, है ना, इंडिपेंडेंट बनने के चक्कर में मत रहो। लेकिन ये था जम्मू कश्मीर भाई साहब, अजीब ही पागल। ये इनके जो राजा थे हरि सिंह जी, इन्होंने बोला देखो यहाँ पर जो सिचुएशन थी ना वो कुछ ऐसी थी कि जो इनकी जो पब्लिक थी वो मुस्लिम थी और जो राजा थे हरि सिंह वो हिंदू थे। तो फिर ये बोलते थे कि ना तो मैं पाकिस्तान का पार्ट बनने रहा और ना ही मैं इंडिया का पार्ट बनूंगा, मैं मेरे पास जो थर्ड ऑप्शन है ना मैं उसका उपयोग करने वाला हूँ, मैं इंडिपेंडेंट स्टेट बनने वाला हूँ। तो फिर इनको बोला गया कि अच्छा ठीक है आप इंडिपेंडेंट स्टेट बनोगे, ठीक है बनो। फिर हुआ क्या कि पाकिस्तान जो थे, पाकिस्तान तो जम्मू कश्मीर के बगल में ही था ना, तो फिर वहाँ से टेररिस्ट का अटैक हो गया, जिस वजह से आधी से ज़्यादा, जैसे हमारे पास अभी पीओके है ना, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, वो जो लाइन बनी है इनकी मूर्खता की वजह से ही बनी है, क्योंकि वहाँ से टेररिस्ट अटैक हुआ, अटैक होने के कारण जो घुसपैठिए घुस गए थे, तो फिर उन्होंने फायरिंग वगैरह शुरू कर दी थी और फिर धीरे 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 वो वो जम्मू कश्मीर को कब्जाना कब्जे में करना शुरू कर दिए थे। और यहाँ पर मैप में देखो कि इस इतना जो पोर्शन है जम्मू कश्मीर का वो कब्जा हो चुका था, तब इनकी मत्था जो है ना वो होता है ना ठिकाने आ गया, जब दो लाठियाँ पड़ती तो समझ में आता है, वो वाली सिचुएशन थी। तो फिर ये अब दौड़ के गए, फिर 26 अक्टूबर 1947 के अंदर इन लोग इन्होंने एक साइन कर दिया पेपर के ऊपर, जवाहरलाल नेहरू जी ने पेपर दिया उसके ऊपर इन्होंने साइन बोले कि नहीं अब हम इंडिया के साथ ही रहेंगे। तो फिर जैसे इनको साइन मिला उसके बाद फिर इन लोगों ने अटैक करना शुरू किया। फिर जहाँ तक वो कब्जा हो चुका था उसे तो आपको पता है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, और जो बच्चा है वो तो इंडिया का पार्ट है, है ना। ये पॉइंट क्लियर हो गया जम्मू कश्मीर के साथ क्या हुआ था, हैदराबाद के साथ क्या और जूनागढ़ के साथ क्या हुआ, ठीक है। यहाँ तक का पॉइंट क्लियर है। 552 टुकड़ों में से 28 स्टेट्स कैसे बने, कुछ के पार्ट्स यहाँ पर है, कुछ अगली वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। और एक और बात, जब इंडिया अखंड भारत था, ठीक है, अखंड भारत था, यहाँ पे मैप में देखो इंडिया पहले कैसा था अखंड भारत के तौर पे, उसका सबसे पहले टुकड़ा हुआ था हमारे पास 1893 के अंदर। और कौन सा वो स्टेट था जो कि इंडिया से यानी कि अखंड भारत से अलग हुआ था, वो था अफगानिस्तान। तो सबसे पहला अखंड भारत का टुकड़ा अफगानिस्तान के द्वारा हुआ, मतलब अफगानिस्तान अफगानिस्तान की वजह से हुआ था 1893 के अंदर। फिर 1935 के अंदर हमारे पास म्यांमार जो है इसकी वजह से भी टुकड़ा हुआ। उसके बाद 1947 के अंदर तो आपको पता ही है क्या हुआ था, पाकिस्तान, ठीक है, जिसके अंदर ईस्ट और वेस्ट बना था, यानी कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के नाम पे टुकड़ा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ तक की पॉइंट क्लियर हो गई होगी। ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। I hope आपको थोड़ा सा इस पॉलिटी सीरीज़ या फिर कह लो पॉलिटी के सब्जेक्ट हैं उसके अंदर हम क्या क्या बात करने वाले हैं, क्या क्या पढ़ने वाले हैं, वो आपको आइडिया लग चुका होगा, लग रहा होगा। अभी फ़र्स्ट वीडियो के अंदर हमने बारह के बारह शेड्यूल के बारे में चर्चा कर ली, डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग लेसन समझाएँगे और लेसन्स के ही पार्ट होते हैं आर्टिकल्स, जैसे कि फ़र्स्ट लेसन जो है या फिर फ़र्स्ट भाग जो है, इसके अंदर हमारे पास आर्टिकल वन टू फोर आते हैं, कैसे कैसे आते हैं उसके बारे में चर्चा की जाएगी, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर समझने में कोई परेशानी रही होगी ना तो फिर से बैक करके देख लेना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक्स है। क्योंकि अक्सर हमारी किताबों के अंदर भी हमने सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल्स के बारे में पढ़ा रहता है, हमने फंडामेंटल राइट्स के ऊपर ज़्यादा गौर किया होता है, लेकिन हम कभी पढ़े ही नहीं होते कि शेड्यूल्स क्या होते हैं, यूनियन ऑफ स्टेट्स इंडिया को क्यों कहते हैं, इसके बारे में चर्चा ही की गई, चर्चा ही नहीं की गई है। हमारे पास 552 टुकड़े थे इंडिया के 1947, इसके बारे में आधे से ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं है। तो एक टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर लगी होगी तो वेल एंड गुड, अगर नहीं लगी, अगर आपको पहले से पता था तो बहुत अच्छी बात है। अगले वीडियो के लिए बने रहें, कुछ नए नए फैक्ट्स और नई नई चीज़ों के साथ मिलते हैं अगले वीडियो के लिए। Till then keep learning, keep smiling. जय हिंद।